गुड दूर्णिंग दोस्तों डिड मैस चेलन में आपका स्वागत है हम लोग पढ़ रहे थे आगडों का परबंदन तो अमारी जो 3.1 हो सकी थी आज हम पढ़ेंगे 3.2 तो यहां पे देखो आपको पहला परसंद देख रहा होगा गणी इतमे 15 विद्यारती थे 25 में से 15 व से कशुझ यहां आरोई करम कर मतलब हैं सबसे पहले स्वसे करम यहां पर दे रहे हैं 5 फिर उसके बाद नू से रिंगो छोटी कोई नहीं और उसके बाद दस 172 यहां बारा सी बडी संगे कौन सी आ रही है इसमें बारा सी बडी आप 15 आ रही है और 15 सी बडी 16 गुलनीज और गुलनीज के बाद 20 अब देखो 20 कितनी बार आ रहा है 20 देखो 1 2 3 4 बार 20 लिखेंगे 2 3 और 4 बार 20 लिख दिया अब गाएज से बड़ी संख्या इसमें देखो तेवीस शोप बड़ी 25 से बड़ी संख्या देखो पंद्रा हो गई तो अपने करम पूर हो गया 3 6 9 12 12 14 तो 10 संख्या भी यह नीं इक संख्या भी बचरी कौन सी बचरी यह चले में 30 में 5 हो गया, 9 हो गया, 10 हो गया, 10 इसमें 1 है, फिर 12 हो गया, 12 हो गया, 15 हो गया, 15 के बाद में 16 हो गया, गुनीश हो गया, गुनीश, फिर 20, 20 कितनी बारा हैं, अपर 4 बार, 23 है, 24 है, और फिर 25 है, अपर 25 कितनी बारा है, दो बार है, तो यह अपनी पूरी संक्या हो सबसी पहले कि आप फोंद रही कि बहु लग रॗ कि के से कहते ही जयो संक्य सबसे जद बार आरहीं ओ का मतलब है अधीक सा अधीक बहुत अधीक है नी put hoe अवी रहे उसे बहु लेंगे बहु लग करेंगे आपे माद्य ये का उली माद्य का माद्य तो हमने फट आता आज फटेंगे माद्य का माद्य तो कैसे गयाद करते थे पूरी संक्या को जोड़ते थे और जितनी संक्या नहीं उसका भाग लगाते थे हम लोग फटेंगे माद्य का तो यहां पर देखो माद्य का लिख इतनी सिंख्या है ना वो एन कमान होगा अब यहां पर सिंख्य कितनी देख्या अमें 15 सिंख्या दे रखें तो इन की दिखा मैं क्या रखूंगा 15 और प्लस एक एक से बटा दो पंदरा और एक क्या होगे 16 16 बटा दो पराबर के आगया 8 8 वा क्या आगया अपर आठ वा पद यह पद ग्याद करते हैं इसे माध्य का आठ वा पद अब हमें आठ वा पद देखना एक दो तीन चार पांट छे साथ और आठ वा रहा है बीस तो यहां पर देखो आठ वा पद क्या है माध्य का बराबर क्या आया परसल नंबर एक पुर्ण यह मारा परसल नंबर दो दे रहा है यहां पर जिसक्ट इप्र किया है एक एक करकेट मैं इस था उसमें याद कर रहा हूं तो माध्य देखो क्या से जोड़ेंगे निको 6 प्लस 15 प्लस 120 प्लस 50 प्लस 100 प्लस 80 प्लस 10 15 8 10 और 15 जो कितनी संग्ख है एक दो तीन च्यार पांच 6 7 8 9 10 11 तोटल कितनी संग्ख है आपर 11 संग्ख है तो किस कितने खाएंगे आपांपे 11 जब इन सब जोड़ेंगे तो आमारे पासट क्या आएगा इन सबका है न हम लोग योग करेंगे यहां पर तू क्या आएगा इनका यहोग आएगा कि वह लग के लिए सबसे पहले क्या करने पड़ेगा इनको करम में लिखना पड़ेगा आरोई करम अरूंग या छोटी से बढ़े करम ही तो सबसी सो इक लिज पचास ऐसी सो और एक सो बेश अब देखो गैरा संग्य हो गई कर थी चैए नो और दो गैरा यह अब देखो बहुत लग का मतलब जो मादी का है उसको मैंने आपको सुत्र बताया था अभी इसे पिछली क्यूशन में क्या था एन पलस एक बटा दो तो एन का मुण कितना है यहां पर 11 है एक का मुण कितना है एक तो एसे केज़े 2 जंशन पर 11 और यहके फिसम का मादी का बढर पंदरा मदी का बरावर पंदरा तो इस्तरह को हम लोग माध्य बहुलाग और माधश को निकाल सकते हैं देखे जो हमरोर परसन इम्हीं निमर्ब तीन उसमें 15 वी द्यारतिके बहार दे रखे हैं सबकर को बज़न दे रखा है और यहां पे इसे में गात करंता है श्बतन तो आरुवि करम देखो, इसका करम गयाद करता हूं सबसे बले, सबसे सब से टिसिंगे, इसमें मेरे इक्कया देख रही है, 32, तो यहांपर में 32 लेकर रहा हूं, 32 के बाद देखो, क्या आपको कही 33 ने जरारा है, क्या, 32 के बाद कहीं भी 33 नहीं, शिद्धा क्या है, 35, 35 के बाद में देखो 36 37 के बाद में 38 होगा और 38 के बाद में दुबार 38 है और फिर उसके बाद में गुण चालिस नहीं है तरहाफे था पी 40 है 30 कितनी बार है एक बार 40 है 40 के बाद में 41 नहीं है सबस्क्राइब दो तीन बार 43 है फिर उसके बाद 45 यहाँ पर एक बार दिखाए दे रहा यहाँ बिलिग दे 45 के बाद में 50 अब इनको गिनो क्या यह संखे 15 हो गई तो सही है नहीं तो कोई नको इसंख्या छूट गई है तो इसमें देखो 38 एक बार दो बार एक 38 हो रहा है इसमें 38 को यहाँ पर अर्जेस्ट करा है 38 एक बार गया और 42 है ना 38 के बाद में 40 है एक 40 अब देखो इसमें कितने संख्या होगी एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस से 11 12 13 14 14 संख्या होगी एक संख्या में 37 सूट गए आपे नीचे तो 47 लिक रहा हूँ और 50 लिक रहा हूँ तो यह संख्या हमारी टोटल हो गई 15 उसके बाद हमें बहुत लग गयात करते हैं तो बहुत लोग कैसे गयात करते हैं इसके पर यह सных के सब से जबारा रहा है तो इसको काउंट करते हैं सब चेहां 38 कितनी बारा रहा है 3imana और सिंफ्य कौन से आ रहे हैं यहां 33 honour कितनी बारादा है मतलब इसकी कितनी बहुत लगा है दो बहुत लग है यहां पर लिखेंगे हम भी लोग कौन कौन से Aye 37 दो दोसरा परसन का जवाब तो य है किया यहिए इसके दोशहा है क्या इसके जाड करने के लिए आपको पता है क्प्लस एक व३टा दो ईन्य जितनी पर शिंह के दी हμεना उंगा बहुत देना है यहां पर 15 भी द्यारतिक बाहर दी हुए है तो सिंके कितने हैं यहां पर 15 लिख रहा हूँ पंदरा में एक जोड़ना और किसका बाद देना है दो का तो 15 और एक होगे 16 16 में दो का बाद देते हैं आपर कितना है आठ वा पद यहां आठ उत्तर नहीं आता है जो और वेकर में लिखा हुआ है ना उसका आठ वा पद देखना है तो माठ आठ गेना हूँ एक दो तीन च्यार पांच छे साथ और आठ तो आठ वा पद यहां पिक्या रहा है चालीश तो हम लोग जो कि लिखेंगे माध्धिक बराबर क्या आया माध्धिक बराबर क्या चालीश तो हमारे पांस के ऑगयात न्बर कितना हैं और जो आरे माधिक बराबर क्या पूछ रहा है लिखला आठ परसन नमर चार हो कि कुछ होई कितने अंकड़े इस नहीं उक यहांप हम लोगोंग लिखते हैं इसको किसमे आरोही करम्मी आरोही करम्मी लिखने के लिए गया तो आथी होई है तो इसमें कौन सी सिंखे काईप हुई है बारा बारा को में दो बार लिग दिया फिर यह समय 13 13 यानि एक 13 और फ़ेट इनके सबसे ज्जादा तीन बार रहे तो बाहु लग लग ब्राबर क्या आगया इसके बाद देखो यहां पर माद्द्या क्या आद करा है माद्या का वह रूच्टर है हमारा जो अभी पिछले कुर्शन पटते हा रहे हैं मध्यक बराबर n पलस एक बट्था दो यह अपना मध्यक है यहाँ इन कमान कितना है कितनी सिंख़ा है एक दू थिन च्यार पांच है इसका माद्य के आ गया माद्य को बराबर 14 यह उत्रा गया तो हमारा जो परसन नमबर पांच है उसमें सत्य और अश्चित बताने हैं यहां पर खतन दिये हुए चार खतन तो पहला खतन है भूलग आंखड़ो में से सद्धे वह एक संक्या होती है तो हमको पता है जो भूलग क्यात करते हैं डी आइक योगी है हुए होगा उसके बहुत हैं उसके बाहते हैं तो तो उनमेश्ची कौंसी संक्या ज़ादा बाराती है तुसी क oppression हारते हैं तो इसे आखड़ों मेंसे लेते हैं नो संक्या इनक्या को तो यह खतन क्या हो गई? ह economic भाग लगाते तो उसमें नई हो सकता है इसकी लिए हम पने कहले कहीं हैं ऊच्छ को तो कभी भी मैंने आपको बतायता है एन प्लस एक बटा दू यह वाला सुत्तर निकालते हैं इसी कौन सा पता आता है हमें पद मिलता है इसमीचे से पांच ओपद है छटा पद है साथ ओपद है और वो पद किसी में से हम लोग कह सकते हैं जो माध्य को तहीं जो आंकडों में हमारी जो ती इन पॉंटें दो परसनाव लिया है वो पूरी हो गई है आपको हमारी क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो का दीख से दीख से शेयर करें और चलन को सब्सक्राब जरूर कीजेगा चलें मिलते हैं अगले क्लास में